vah TV dekhta hai. इस sentence को हम english में ट्रांसलेट करेंगे आज की इस hindi to english translation video में। तो चलिए हम इस sentence को english में ट्रांसलेट करते हैं और इसी sentence से संबंधित कुछ और भी सेंटेंसेज की english जानेंगे। Sentence से vah TV dekhta hai, sentence के अंत में है देखता है। यदि sentence के अंत में क्रिया के साथ ता है, ती है, ते है आता है, इस तरह का sentence होता है। Present indefinite का यह अफर्मेटिव है। Present indefinite के अफर्मेटिव को english में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर पहले सब्जेक्ट वह की english ही, उसके बाद वर्ब। वर्ब है sentence का देखता है। तो देखिए जब किसी गतिशील चीज़ को देखने की बात हो या फिर टीवी स्क्रीन को देखने की बात हो तो उसके लिए देखना की english watch. Present indefinite के अफर्मेटिव sentence में यदि सब्जेक्ट थर्ड पर्सन का सिंगुलर है, थर्ड पर्सन का सिंगुलर में सब्जेक्ट आता है ही, सी, इट या किसी एक व्यक्ति का नाम, तो इसमें सब्जेक्ट ही है तो इसके वर्ब में यस या ईएस लगाएंगे। तो इसमें वर्ब है वॉच, तो वॉच के साथ ईएस लगाएंगे वॉचेस। फिर ऑब्जेक्ट या जो भी अदर वर्ड्स होते हैं sentence का, इसमें ऑब्जेक्ट है टीवी, तो हम वॉचेस के बाद लिखेंगे टीवी। ही वॉचेस टीवी, vah TV dekhta hai, इसके english he watches TV, he watches TV. अगर यह sentence होता है नेगेटिव, जैसे कि vah TV nahi dekhta hai, present indefinite के नेगेटिव sentence को english में ट्रांसलेट करने के लिए पहले सब्जेक्ट फिर हेल्पिंग वर्ब डू या डज लगाते हैं, फिर नॉट। तो इसके english he does not watch TV, he does not watch TV. जब sentence नेगेटिव हो जाता है तो उसके वर्ब में यस या ईएस नहीं लगाते हैं, इसलिए यहाँ पे वर्ब वॉच के साथ यस नहीं लगा है। अगर sentence होता कि kya vah TV dekhta hai, तो क्या से स्टार्टिंग होने वाला ये इंट्रोगेटिव sentence है, तो क्या की english नहीं लिखेंगे, पहले हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट। तो इसकी english does he watch TV, does he watch TV, kya vah TV dekhta hai, इसकी english does he watch TV. अगर यह sentence होता कि vah TV कब देखता है, तो ये भी इंट्रोगेटिव sentence है, W H word interrogative sentence, यानी कि पहले डब्ल्यू एच वर्ड की english लिखेंगे, कब की english when. When does he watch TV, vah TV कब देखता है, इसकी english when does he watch TV. इसी तरह vah TV क्यों देखता है, क्योंकि english why, why does he watch TV. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे और भी सेंटेंसेज का english translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं। playlist में आपको present indefinite tense का बहुत सारा hindi to english translation video मिल जाएगा। Thanks for watching.